एक मुर्गी थी, मुर्गी के दो चूज्बे थे एक का नाम था लालू, दूसरे का नाम था पीलू लालू लाल चीजे खाता था, पीलू पीली चीजे खाता था एक दिन लालू ने एक पौधे पर कुछ लाल लाल देखा लालू ने उसे खा लिया अरे ये तो लाल मिर्च थी लालू की जीट जलने लगी वह रोने लगा मुर्गी दोड़ी हुई आई पीलू भी भागा वह पीले पीले गुड का टुकडा ले आया लालू ने जट गुड खाया उसके मुझ की जलन ठीक हो गई मुर्गी ने लालू और पीलू को लिप्टा लिया आईए अब इस कहानी का अभ्यास करते हैं अगर लालू और पीलू को सफेद और हरी चीज़े पसंद होती तो क्या उनके नाम अलग-अलग होते कहानी को देखा जाए तो लालू और पीलू यदि सफेद और हरी चीज़े पसंद करते तो उनके नाम अलग-अलग होते उनके नाम उनकी खाने की आद्तों के कारण ही रखे गए होते फिर वे क्या-क्या खाते लालू तब चावल, खील, साबू दाना आदी खाता और पीलू, हरी सबजिया, मूंग दाल, खीरा, घास आदी खाता लाल मिर्च खाते ही लालू की जीब चल गई तुम्हारी जीब क्या-क्या खाने पीने से जलती है लाल मिर्च, हरी मिर्च, गरम दूद पीने या गरम खाना खाने से मेरी जीब चल जाती है जीब चलने पर तुम क्या करते हो जीब चलने पर हम पानी पीते हैं इससे थोड़ा अराम मिलता है मिठाई या कुछ मीठा खाने से भी बहुत ही अराम मिलता है और सीखने के लिए सब्सक्राइब करें Catrick Gets TV जीब बहुत है